Hi friends, welcome to Everstudy Classes. तो आज इस फाइव मिनट सीरीज में हम एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है FRICT analysis of capital structure, जो कि हमारे बिजनेस फाइनेंस या फिर फाइनेंशियल मैनेजमेंट से जुड़ा हुआ है। तो हम जानेंगे कि FRICT Analysis के क्या इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं और कैसे एक यूजफुल टूल है हमारी कैपिटल स्ट्रक्चर की वैल्यूएशन के लिए। चलिए, तो आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको जल्दी से हमारे कोर्सेज के बारे में बता देता हूं, जो कि UGC net commerce और मैनेजमेंट दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के लिए अवेलेबल है हमारे पास। तो my dear friends, हमारे पास एक फ्री यूनिट स्नैपशॉट कोर्स है जिसमें आपको फ्री समरी नोट्स मिल जाएंगे डिफरेंट यूनिट्स के ऊपर पेपर टू के लिए। और इसके अलावा जो हमारे प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उनका कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स आपको मिल जाएगा, जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर्स को यूनिट वाइज कवर किया गया है और हर एक क्वेश्चन की वहां पे आपको एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी। इसके अलावा एक हमारी कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज है जो कि बिल्कुल सेम पैटर्न में डिजाइंड है जैसा एक्चुअल में एनटीए नेट का एग्जाम होता है, तो वहां पे आपको ढेर सारे एमसीक्यूज मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। और इसके अलावा फुल वीडियो कोर्स भी अवेलेबल है, इस, जिसके अंदर आपको पेपर टू कॉमर्स या फिर मैनेजमेंट उनकी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कवरेज मिलेगी through videos, notes and M C Qs. और इन सभी कोर्सेज का कॉम्बो पैकेज भी आप अवेल कर सकते हैं और अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स इस पे अवेल आप कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं FRICT Analysis की। क्या है ये FRICT Analysis? ये एक फ्रेमवर्क है हमारी फर्म के कैपिटल स्ट्रक्चर को इवेल्युएट करने के लिए। कैपिटल स्ट्रक्चर बिल्कुल आप ठीक जानते हैं, ये बताता है कि हमारी फर्म में डेट और इक्विटी का मिक्स कैसा है। तो हमारी कैपिटल स्ट्रक्चर हमारे सोर्सेज ऑफ फाइनेंस को दिखाता है कि कहां से हमने फाइनेंस अरेज किया है। अब जो आप अपना कैपिटल स्ट्रक्चर बनाएंगे, आपको ये जानना जरूरी है कि ये कैपिटल स्ट्रक्चर हमने बना लिया, क्या ये ठीक बना है या फिर इसमें कुछ कमियां हैं। ये जानने के लिए आप FRICT Analysis का यूज कर सकते हैं, जिसे रॉबर्ट ब्रूनर को हम एट्रीब्यूट करते हैं। तो FRICT Analysis के अंदर आपके पांच कंपोनेंट्स आते हैं। F stands for flexibility, R stands for risk, I stands for income, C stands for control and T stands for timing. तो इन पैरामीटर्स पे my dear friends आप अपने कैपिटल स्ट्रक्चर को इवेल्युएट करने वाले हैं। चलिए जी, तो सबसे पहला पैरामीटर हमारे पास है फ्लेक्सिबिलिटी। जो आप कैपिटल स्ट्रक्चर बना रहे हैं वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए। तो देखिए, अगर आप बहुत ज्यादा इक्विटी यूज कर लेंगे तो इक्विटी लॉन्ग टर्म फंड है, तो वो आपको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देता कि आप कभी भी इक्विटी शेयर होल्डर्स की पेमेंट करके वो इक्विटी को कम कर दें। बट अगर आप डेट को यूज करते हैं तो डेट में ये फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि आप इसे आसानी से बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी होनी जरूरी है आपके कैपिटल स्ट्रक्चर के अंदर। तो इस हिसाब से आपको डेट और इक्विटी का ऑप्टिमम मिक्स अपने पास रखना चाहिए।
चलिए इसके बाद है risk. Risk depends on the variability in the firm's operation. तो अगर आप बहुत ज्यादा डेट यूज करेंगे, अगर आपने ज्यादा डेट यूज कर लिया तो इसका मतलब है आपके कैपिटल स्ट्रक्चर में फाइनेंशियल रिस्क बढ़ जाएगा। डेट पे आपको इंटरेस्ट की पेमेंट तो करनी ही पड़ेगी। अगर किसी साल आपकी इनकम ज्यादा नहीं हुई, उसका इंटरेस्ट आपको देना ही पड़ेगा और आपके लिए यहाँ पे क्राइसिस की सिचुएशन आ जाएगी। बट इक्विटी में आपको ये बेनिफिट मिलता है कि इक्विटी में आप अगर इनकम आपकी ज्यादा है तो ज्यादा डिविडेंड दें, अगर इनकम कम है या फिर नहीं है तो उन्हें डिविडेंड आप कम दें या फिर ना ही दें। तो आपको इस रिस्क को भी ध्यान में रखना है अपने कैपिटल स्ट्रक्चर को इवेल्युएट करने के लिए। चलिए इसके बाद है income. Capital structure of the company should be most advantageous to the owners और shareholders of the firm. तो ऐसा कैपिटल स्ट्रक्चर बनाएं जिससे हमारे जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी इनकम जो है मैक्सिमाइज हो जाए, उनके लिए वैल्यू जनरेट हो, उनकी रिटर्न्स मैक्सिमाइज हो जाएं और उनकी कॉस्ट कम से कम आ जाए। तो अगर आप डेट को यूज करेंगे तो डेट पे आपको फिक्स्ड कॉस्ट देनी है, यहां से आप ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का बेनिफिट ले सकते हैं और आप डेट पे फिक्स्ड इंटरेस्ट देके जो बैलेंस सरप्लस ढेर सारा आपके पास बचा है वो इक्विटी वालों को इनकम के फॉर्म में दे सकते हैं। तो यहां पे आपके लिए डेट एक एडवांटेजियस प्रोपोजिशन साबित होता है। चलिए इसके बाद है कंट्रोल। अब कंट्रोल के अंदर आपको यह देखना है कि हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर ऐसा हो कि हमारा कंट्रोल बहुत ज्यादा डिल्यूट ना हो जाए। अगर हमारा कंट्रोल हमारे हाथ से निकल जाएगा तो उस केस में हमारा जो कंपनी के ऊपर जो डोमिनेशन है वो कम हो जाएगा, हम डिसीजंस इतनी आसानी से नहीं ले पाएंगे। अगर आप ज्यादा इक्विटी का यूज करते हैं तो उस केस में क्या होगा, आपके ढेर सारे इक्विटी शेयर होल्डर्स आ जाएंगे, उनके पास वोटिंग राइट्स आएंगे, तो आपका कंट्रोल वो डिल्यूट कर देंगे। अगर आप डेट इशू करते हैं तो डेट में ये इशू आपको नहीं आएगा, डेट में आपका कंट्रोल आपके पास ही रहेगा। जो डेट होल्डर्स हैं वो केवल आपके लोन फंड्स की तरह आपके पास रहेंगे जिनकी आप कभी भी पेमेंट कर सकते हैं। तो कंट्रोल पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा डेट एक बेटर सोर्स है। चलिए इसके बाद है टाइमिंग। टाइमिंग का मतलब है कब आप कैपिटल रेज करें, किस टाइम पे आप रेज करें, और ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी भी आपके पास होनी चाहिए कि आप अपनी मर्जी से जब आप चाहें तब वो फंडिंग को रेज कर सकें। और क्या आपकी सीक्वेंसिंग होनी चाहिए, पहले आप ज्यादा पैसे इक्विटी से रेज करें और बाद में आप पैसे डेट से भी रेज कर लें। तो ये टाइमिंग वाली जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी आपको कंसीडर करना है कि कब हमें कौन से सोर्स ऑफ फंड से पैसे रेज करने हैं। आप ऐसे सोर्स ऑफ फंड से पैसे रेज करें जिससे आपके रिटर्न मैक्सिमाइज हो और कॉस्ट मैक्सिमाइज हो जाए। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ जो भी आपकी कैपिटल मार्केट की कंडीशंस है, मान लीजिए अगर आपकी स्टॉक मार्केट अभी ठीक नहीं है तो उस केस में आपके लिए बेहतर नहीं होगा कि आप इक्विटी का सहारा लें, क्योंकि उस केस में आपके शेयर्स ज्यादा वैल्यू पे नहीं आप इशू कर पाएंगे। तो ये सब चीजें my dear friends आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होगी।
चलिए, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने FRICT Analysis के ऊपर कंप्लीट डिस्कशन अपना कर लिया है। अब यहाँ पे आप ये नहीं कह सकते कि कौन सा सोर्स ऑफ जो कैपिटल है या फिर सोर्स ऑफ फाइनेंस हमारे लिए बेहतर है। ये डिपेंड करेगा डिफरेंट केसेस पे, ये डिपेंड करेगा आप इनमें से कौन से पैरामीटर को ज्यादा वेटेज देते हैं, आप टाइमिंग को वेटेज देते हैं, आप इनकम को देते हैं, आप रिस्क को देते हैं, तो उसके हिसाब से आप अपना कैपिटल स्ट्रक्चर डिजाइन करेंगे। कोशिश रहनी चाहिए एक बैलेंस्ड कैपिटल स्ट्रक्चर की जिसमें आप इन सभी सोर्सेज के जो बेनिफिट्स हैं वो अवेल कर सकें और रिस्क भी इतना ज्यादा ना बढ़ जाए। चलिए, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट्स के थ्रू बताइए और हम आपको रिवर्ट करेंगे कि आपने इसका आंसर हमें सही बताया है या फिर नहीं बताया है। चलिए, तो thank you friends for watching this particular video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर लाइक कर दीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा। आपकी क्वेरी है हमारे कोर्सेज से रिलेटेड तो आप हमें ये जो मेल आईडी आपको दिया है hello at the rate Everstudy dot in, यहाँ पे मेल कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमसे बात करने के लिए या फिर व्हाट्सएप करने के लिए इस नंबर का यूज आप कर सकते हैं। और आप हमारी जो ऐप है, एंड्रॉइड ऐप है, वो भी आप हमारी डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से। और आपको कोई भी डिटेल चाहिए हमारे कोर्सेज के बारे में तो आप हमारी जो वेबसाइट है W W W dot Everstudy dot co dot in वहां भी विजिट कर सकते हैं। Thank you.